बहती हवा सा था वो, उड़ती पतंग सा था वो। कुछ दिनों बाद आप लोग बोलोगे कहाँ गया Aamir Khan, ढूंढो। दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा साल 2022 बॉलीवुड के बड़े बड़े स्टार के लिए सही नहीं रहा। अक्षय कुमार ने तो अकेले भाई चार फ्लॉप दी है। Aamir Khan की दोस्तों लाल सिंह चड्ढा, मतलब बहुत लंबे समय बाद Aamir Khan आ रहे थे लाल सिंह चड्ढा को लेके, लेकिन बॉक्स ऑफिस में दोस्तों कामयाबी नहीं मिली। उससे Aamir Khan बहुत टूटे, डिप्रेशन में भी गए हैं, काफ़ी सारे लोग कह रहे थे। लेकिन दोस्तों अभी जिस तरीके का फैसला उन्होंने लिया है उसको सुनने के भाई लिटरली गाइज मैं डिसअपॉइंट हो गया हूं और लिटरली दिल टूट चुका है, क्योंकि भाई बिना Aamir Khan के बॉलीवुड को मैं नहीं देखता, भाई साहब नहीं देखता। उनकी मूवी नाइन्टीज़ की गाइज आप लोग उनकी मूवीज़ देख लो, मैं अभी भी उनकी मूवी शौक से देखता हूँ। जब भी बोर होता हूँ तो उनकी मूवी लगा लेता हूँ। सरफरोश हो गई, बाजी हो गई, अंदाज़ अपना अपना, और भी बहुत सी ऐसी मूवी है। मतलब बॉलीवुड के आ, मतलब बॉलीवुड में Aamir Khan के बिना मेरे ख्याल से गाइज मन नहीं लगेगा। अभी कल ही दोस्तों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में Aamir Khan ने कुछ बातें बोली हैं जो दिल को चुभ रही हैं। अभी गाइस देखो, लाल सिंह चड्ढा फ्लॉप हुई कोई बात नहीं, उससे प्रीवियस मूवी भी उनकी फ्लॉप हुई ठग्स ऑफ हिंदुस्तान, कोई बात नहीं। भाई यहाँ पे जो बड़े बड़े स्टार हैं पाँच पाँच सात सात दस दस मूवी फ्लॉप होने के बावजूद भी सीना चौड़ा करके एक मूवी लेके आ जाते हैं। लेकिन दोस्तों Aamir Khan ने यहाँ ब्रेक लेने का फैसला लिया है। आपको पता होगा जब लाल सिंह चड्ढा आया फ्लॉप हुई तो काफ़ी सारे लोगों ने बोला कि भाई अब संन्यास ले ले, हो गया संन्यास ले ले तू। और के आर के का तो आपको पता ही है कि वो कहता है कि इनकी उम्र हो गई है, अभी इनको संन्यास दिलवाओ। देखो भाई उम्र आप लोग ये नहीं कह सकते कि जिनकी उम्र ज़्यादा हो गई वो अभी मूवियाँ ना बना बनाए, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि साउथ में बड़े बड़े जो स्टार हैं वो अभी भी मूवी बना के हिट दे रहे हैं, सुपर हिट दे रहे हैं। तो उम्र से आप लोग यहाँ पे आ, नहीं तय कर सकते कि कौन फिल्म बनाएगा कौन नहीं। लेकिन आ, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी बात Aamir Khan को गाइस बुरी लगती है। देखो हमें भी, हम भी यहाँ पे वीडियो बनाते हैं, लोग बोलते हैं साउथ का चमचा, साउथ की जब न्यूज़ देते हैं तो बोलते हैं साउथ का चमचा आ गया, बॉलीवुड की न्यूज़ देते हैं तो बोलते हैं बॉलीवुड का चमचा। लेकिन दिन पे ले लेंगे तो भाई साहब हो गया ना काम हमारा। ऐसा नहीं करना चाहिए। देखो Aamir Khan ने दोस्तों कल इंटरव्यू में एक बात कही कि अभी मैं अपने परिवार के साथ ज़्यादातर समय बिताऊंगा, भूल जाओ कि एक डेढ़ साल तक मैं कोई मूवी करने वाला हूँ। जी हाँ गाइस, वो एक मूवी करने वाले थे, वो भी एक रीमेक थी, चैंपियंस स्पेनिश मूवी थी, फुटबॉल के ही आ, मेरे ख्याल से टॉपिक पे वो मूवी थी, बहुत अच्छी उनको उनकी स्टोरी लगी थी। लेकिन दोस्तों आपको पता है कि लाल सिंह चड्ढा के साथ क्या हुआ, उनकी दो बड़ी movie Thugs of Hindustan, Laal Singh Chaddha flop हुई है। तो ऐसे में दोस्तों अभी उन्होंने फैसला लिया है कि वो अभी मूवी नहीं करेंगे। हाँ, जो चैंपियन मूवी है उसको वो प्रोड्यूस ज़रूर करेंगे सोनी पिक्चर के साथ, और उसके लिए वो एक बड़ा चेहरा तलाश रहे हैं, बड़ा या छोटा जो भी आ, मिल जाए, अच्छा एक्टर होना चाहिए। लेकिन दोस्तों Aamir Khan देखो डेढ़ साल तक वो कोई मूवी में हाथ नहीं लगाएंगे, उसके बाद मूवी अगर कोई वो गाइज चूज़ करेंगे आ, तो उसको बनाने में दो तीन साल तो लगेगा। आपको पता ही कि Aamir Khan टाइम लगाते हैं। तो आप लोग ये देख सकते हो कि 24 या 25 तक ही उनकी कोई गाइस मूवी आएगी। यानी कि Aamir Khan की मूवीज़ का जो एक दर्शक वर्ग है जो इंतज़ार करता है, उनके लिए गाइस ये बहुत बुरा वक्त है, क्योंकि Aamir Khan आपको ये तीन चार साल नहीं दिखने वाले। डेढ़ साल तो उन्होंने बोल दिया है, लेकिन आप लोग लगा के चलो कि तीन या चार साल तक वो नहीं आएंगे। देखो भाई, लाल सिंह चड्ढा गाइज आप लोग कह सकते हो कि बॉक्स ऑफिस में फ्लॉप ज़रूरी हुई है, लेकिन अगर आप लोग नेटफ्लिक्स की स्ट्रीमिंग के मामले में देखो तो नेटफ्लिक्स भाई साहब माला माल हो चुका है। सातवें हफ्ते भी ट्रेंड कर रहा था एज अ वर्ल्ड वाइड। जब गाइज इस मूवी का नेटफ्लिक्स के साथ डील टूटा तो काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे कि बहुत हीरो बन रहा था Aamir Khan की, छः महीने में लाएंगे हम <laughs> ऑनलाइन। लेकिन जब मूवी फ्लॉप हुई तो, तो देखो भाई नुकसान से बचने के लिए सभी लोग करते हैं। दो महीने मूवी आ गई नेटफ्लिक्स में, और नेटफ्लिक्स ने भी गाइज पैसे कम कर दिए। शुरुआत में डेढ़ सौ दो सौ करोड़ की बात हुई थी, लेकिन जब मूवी नहीं चली तो वही नब्बे या फिर पंचानवे करोड़ रुपए में डील हुआ। लेकिन दोस्तों इस मूवी को जिस तरीके से ऑनलाइन गाइज स्ट्रीमिंग मिली उसे सभी लोग सरप्राइज हो गए, नेटफ्लिक्स मालामाल हुआ। वहीं इसके अलावा दोस्तों इस मूवी के एक एक्टर थे, आपको पता है मानव विज, बहुत टैलेंटेड एक्टर हैं। उन्होंने दोस्तों एक कमेंट किया और बाइकॉट गैंग गैंग वालों की कह के लिए उन्होंने कहा कि बाइकॉट गैंग वालों तुम तुम लोग ना अकल से पैदल हो, तुम लोगों को Aamir Khan प्रोडक्शन हाउस को पाँच पाँच सौ रुपये देना चाहिए, जो तुमने हरकतें करी है ना वो बहुत बेकार है। तो गाइज Aamir Khan की ये जो मूवी थी ये ब्लॉकबस्टर हो सकती थी कोविड से पहले। कोविड के बाद लोगों को अभी मिर्च मसाला एंटरटेनिंग एक्शनदार मूवी पसंद है, तो कहीं ना कहीं दोस्तों और भी आपको पता है कि बॉयकॉट वाले गैंग तो पीछे पड़ ही पड़ ही गए थे Aamir Khan के पुराने बयानों की वजह से। लेकिन भाई मैं एक बात गाइज यहाँ पे कहूँगा, इस तरीके से भाई क्रिकेट में एम एस धोनी के बाद जाने के बाद उनके जो कमी खली है भाई साहब, यहाँ पे आपको बॉलीवुड में Aamir Khan के जाने के बाद खलेगी। हालांकि एक्टर तो बहुत से हैं, लेकिन Aamir Khan की मूवीज़ का भाई जो स्तर है वो अलग ही होता है। तो देखते हैं कि गाइस क्या होता है। हालांकि Aamir Khan production house movie produce तो करता ही रहेगा, एक तो चैंपियन है, बाकी और भी मूवी प्रोड्यूस करेगा। लास्ट जो उनकी एक मूवी जिसमें आपको वो एक्ट करते हुए दिखाई देंगे वो है Salaam Venky. आपने उनका कल ट्रेलर भी देखा होगा, काजोल और Aamir Khan की जोड़ी आपको फना के बाद एक बार फिर से दिखाई देगी। हालांकि कैमियो में ही है, बहुत छोटा रोल है। ट्रेलर गाइस काफ़ी हार्ट वार्मिंग है, बहुत ज़्यादा इमोशनल करता है। विशाल जेठवा जो मर्दानी पार्ट टू में आपको दिखाई दिए थे, इसमें उनकी एक्टिंग बहुत ज़बरदस्त है। आ, मतलब इस मूवी में आपको Aamir Khan एक्ट करते हुए दिखाई देंगे। क्या होगा उनका रोल देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। हालांकि इस मूवी में एक डायलॉग गाइस काफ़ी अच्छा लगा, आ, जो हमें पता है कि राजेश खन्ना साहब की डायलॉग है कि ज़िंदगी लंबी नहीं भाई बड़ी होनी चाहिए। अभी इस मूवी में कौन से सीख देंगे Aamir Khan, देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। तो कहने की बात गाइस ये है कि Aamir Khan आपको डेढ़ दो साल तक दिखाई नहीं देंगे, कोई मूवी साइन नहीं करेंगे। लेकिन मेरा मानना है कि दोस्तों जिस तरीके का उनका लुक जो बैठ के गाइस जिस लुक में वो बोल रहे थे, उसमें भी अगर वो एक एक्शन मूवी ला दे तो भाई ब्लॉकबस्टर हो जाएगी। मतलब ब्रेक लेना गाइस मेरे हिसाब से ठीक नहीं है। इस वक्त बॉलीवुड को भाई ज़रूरत है Aamir Khan की, Aamir Khan की ज़रूरत है, बड़े बड़े स्टार की ज़रूरत है। देखो आप लोग देखो अक्षय कुमार भी कैसी कैसी मूवी कर रहे हैं, हेरा फेरी से भी उनको निकाल दिया गया है। वहीं इसके अलावा दोस्तों और ऐसा कोई एक्टर मुझे दिखाई नहीं पड़ रहा जो बॉलीवुड को आगे लेके चले। ऐसा अगर हुआ, बड़े बड़े एक्टर अगर मूवियाँ इतने इतने लेट लाएंगे तो भाई साहब साउथ का कब्जा हो जाएगा। बाकी तो आपको पता है कि कार्तिक आर्यन अच्छा काम कर रहे हैं, रणबीर कपूर भी, रणवीर सिंह भी, वरुण धवन भी ठीक ही है, भेड़िया उनकी मूवी आ रही है। देखते हैं गाइस क्या होता है बॉलीवुड का आगे फ्यूचर। आपका क्या कुछ है इस पे कहना बताओ कमेंट में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।